Account frozen का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Account frozen का मतलब होता है कि अकाउंट को फ्रीज कर दिया गया है। अकाउंट को फ्रीज करने का मतलब होता है कि अकाउंट पर जब लेन देन करने पर रोक लगा दी जाती है तो उसे अकाउंट फ्रीज करना कहते हैं। यानी कि इसका जो रीज़न है वो सिक्योरिटी कंसर्न्स भी हो सकता है। यानी कि मान लीजिए आपके अकाउंट में कोई सस्पिशियस एक्टिविटी होती है या कोई आप वेरिफिकेशन रूल को फॉलो नहीं करते हैं या नॉन कंप्लायंस की वजह से, यानी कि आपके कोई डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं है या कोई पेमेंट इशू की वजह से या और अन्य एडमिनिस्ट्रेटिव रीज़न से। एडमिनिस्ट्रेटिव रीजंस का मतलब होता है कि मान लीजिए सरकार ने या इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने आपके अकाउंट को फ्रीज़ करने की सिफारिश की है तो बैंक आपके अकाउंट पर रोक लगा देता है। यानी कि किसी भी अकाउंट में जब लेन देन बंद कर दिया जाता है तो उसको Account frozen करना कहते हैं और Account frozen कर दिया गया को इंग्लिश में कहा जाता है Account frozen. तो इसके बारे में और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन पर दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।